एवरीवन, आप सबको स्वागत है हमारी एक नई वीडियो में। दोस्तों, थंबनेल और टाइटल देख के आप समझ गए होंगे कि हम किसके बारे में बात करने वाली हूँ। दोस्तों, सावित्री के बारे में अभी बात करने वाली हूँ कि यहाँ पे मैं बात करने वाली हूँ कि सावित्री अभी बहुत ज़्यादा ही परेशानी में है और सावित्री को जब से शादी हुआ तब से वो परेशानी में ही है, कभी भी खुशी इंजॉय नहीं कर पाई है क्योंकि सावित्री को शादी होते ही इतना बड़ा पूरा बोझ आ गया, पूरा घर का बोझ सावित्री के ही ऊपर आ गया है। और सावित्री एक होता है ना कि जब लड़की के, लड़की शादीशुदा, शादी होके जाती है अपनी ससुराल में तो एक साल छः महीने इंजॉय करती है और उसके बाद घर की रिस्पॉन्सिबिलिटी जो होती है दिया जाता है कि चलो अब दुल्हन आप घर की बहू हो गई हो तो आप अब हम तो बूढ़े हो गए हैं, बूढ़ी हो गए हैं, अब आप संभालो, अब अपने हिसाब से मैनेज करो घर को। मगर यहाँ पे क्या होता है कि सावित्री को शादी होते ही पूरा घर की रिस्पॉन्सिबिलिटी जितनी भी होती है, जिम्मेदारियाँ सब सावित्री के ऊपर आ जाता है। प्लस इसमें ये इसलिए सावित्री के ऊपर ये सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी आ जाती है क्योंकि सावित्री के पति जो है मैन्युफैक्चरिंग मैन्युफैक्चरिंग खुद हैं, थैले का बिजनेस है उनका, खुद अपना थैला बनाते हैं और सेल करते हैं। और इनका जो हस्बैंड है गणेश जी, कमाई हो या ना हो बस इस काम में लगे रहो। तो यहाँ पे सावित्री जो है, अब पहले की बातें हैं क्योंकि जब से सावित्री की शादी हुआ तो बहुत कुछ छुपाने लगी थी अपनी ससुराल की इज्जत बचाने के लिए, अपनी मैके की इज्जत बचाने के लिए। खैर छोड़िए, मैं पुरानी बातें को मैं तो नहीं दोहराना चाहती हूँ, तो आप बोलोगे कि पुरानी बातें आप क्यों बता रहे हो, क्योंकि हम जान चुके हैं। मगर जब कोई लड़की ज़्यादा छुपाने लगती है ना, जब कुछ भी छुपाने लगती है, बताने से पहले सौ बार सोचती है, तो आप जिसको जितना रिस्पेक्ट दोगे ना, आपके सर पे उतना ही हावी होता है। इसलिए कोई चीज़ का ना लिमिट होता है, अगर लिमिट से ज़्यादा क्रॉस नहीं करना चाहिए। लिमिट क्रॉस हो जाता है तो आपको ख़त्म करने पे उतारू हो जाता है। इसको बोलते हैं डिप्रेशन, जो कि सावित्री के साथ ऐसा ही हो रहा था। जब से शादी हो रहा था सावित्री का, जब से शादी हुआ, शादी होते ही पूरा घर के रिस्पॉन्स आ गया, रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरा सर पे आ गया। अब घर के एक एक बर्तन को बदलना पड़ा, घर के लिए ज़मीन लेना पड़ा, जो कि गणेश जी के पास कुछ भी नहीं था। और घर लेना, ज़मीन लेना कोई बच्चे का खेल तो है नहीं कि मुस्कुराओ चुटकी बजाओ घर खरीदा गया। बहुत इसके लिए मेहनत करना पड़ता है, कम से कम तीस ही 30 लाख 40 लाख या अपना एरिया के हिसाब से वो 15 लाख 20 लाख, इससे कम का आपको ज़मीन नहीं मिलता है। और उसमें क्या महाराष्ट्र में या शहर के माहौल में या शहर एरिया में थोड़ी बहुत भी अगर टाउन एरिया है तो वहाँ पे ज़मीन का रेट बढ़ जाता है। अगर आप दूर दराज में खेत में लेते हो, जहाँ पे कोई आसपास में घर नहीं है तो आपको वहाँ पे सस्ता मिल जाता है। मगर सावित्री के आसपास में एक दो घर बना हुआ, वैसे तो खेत में ही है, ज़्यादा घर दिखता नहीं है आसपास में, क्योंकि सावित्री अपनी वीडियो के माध्यम से दिखा रही है। मगर यहाँ पे सावित्री का जो ज़मीन खरीदाया है, उसके साथ भी धोखा हुआ है। अब धोखा मैं इसलिए बोलती हूँ कि गणेश जी सच में दिमाग का थोड़ा हाफ है। आप बोलोगे कि ये कैसे? अब जैसे कि देखिए, औरत और औरत और आदमी जो होता है, दो पहलू होता है, दोनों मिलके एक होते हैं, ऐसे बोला जाता है। जैसे कि औरत की ज़िम्मेदारी है अच्छी तरीके से घर को मैनेज करना, अच्छी तरीके से घर को संभालना, परिवार को संभालना, फैमिली को समेट के रखना, वैसे ही ज़िम्मेदारी होती है आदमी को कि आदमी का यह फ़र्ज़ होता है कि हमारे परिवार को किसी को दुख तकलीफ़ ना हो, उतना हम पैसे कमाएँ कि हमारी धर्म पत्नी को, हमारी पत्नी को, हमारी वाइफ को कोई चीज़ का तकलीफ़ ना हो और फैमिली मेंबर में सब खुशी खुशी हो, वो आदमी का फ़र्ज़ होता है। तो दोनों का अपना अपना फ़र्ज़ है। औरत का फ़र्ज़ है कि घर को अच्छे से संभाले, घर के एक एक मेंबर, घर को अच्छे से मैनेज करे, अच्छे से खर्चा करे कि कहाँ पे खर्चा होता है कहाँ पे नहीं, जो कि सावित्री हंड्रेड परसेंट गुणकारी है। सावित्री में कोई कमी नहीं है। सावित्री सोच समझ के खर्चा करती है कि कहाँ पे खर्चा करना है, कितना खर्चा करना है, सब कुछ है। अब प्लस हम आते हैं गणेश जी के ऊपर। गणेश जी थोड़ा बकलोली हैं, क्योंकि जैसे देखिए, अगर सावित्री झारखंड में अपने पति को रखती तो घर जमाई बन के रहते और वहाँ का कुछ भी काम करती सावित्री तो पूरा रिस्पॉन्स सावित्री के ऊपर जाता। अगर सावित्री कुछ करती भी है तो गणेश जी को कोई ठेस नहीं पहुँचता। जैसे कि ज़मीन खरीदती अगर सावित्री झारखंड में या अपनी एरिया में, तो सावित्री को सब दोस्त ठहराते कि सावित्री खुद ठकाई है। मगर यहाँ पे जिसका जो एरिया होता है ना, वहाँ का जान पहचान अच्छे से परख लेना चाहिए कि ये ज़मीन घर घर बनने लायक है कि नहीं है। अब वहाँ का वातावरण में पले बढ़े हैं गणेश जी। सावित्री को तो वहाँ के कोई ए बी सी डी भी नहीं पता है कि कहाँ पे क्या है नहीं है, क्योंकि सावित्री गांव से उठ के महाराष्ट्र गई है, मतलब वहाँ गई है, क्योंकि वहाँ के माहौल के बारे में सावित्री को कुछ भी पता नहीं है, ना भाषा का पता है, ना ही कुछ पता है। अब असली में जो पता होना चाहिए वो आदमी को होना चाहिए कि गणेश जी को होना चाहिए। अब यहाँ पे देखिए, सावित्री तो प्यार का महल, सपनों का घर बनाने के लिए ज़मीन खरीद तो लिया। सावित्री का रिस्पॉन्स था कि मैं पैसा दूंगी, ज़मीन आप खरीदेंगे। मतलब गणेश जी का रिस्पॉन्स था कि अच्छा से हम ज़मीन खरीदे, अच्छे से परख के खरीदे। अब यहाँ पे सावित्री तो ज़मीन खरीद लिया और उसमें भी क्या, ज़मीन खरीदने में सावित्री खुलेआम बोली है कि एट्टी परसेंट हाथ मेरा भाई का है।
और ट्वेंटी परसेंट सावित्री का मान लीजिए, क्या पता एक दो परसेंट गणेश जी का है कि नहीं है, ये तो गणेश जी ही जानेंगे, मगर सब लोग जानते हैं कि गणेश जी की कमाई कुछ भी नहीं है। सावित्री अपनी ब्लॉग के माध्यम से, सोशल मीडिया के माध्यम से जो कमा रही है, उसके ऊपर ही भरोसा है, गणेश जी के परिवार के ऊपर भी, गणेश जी को। अभी गणेश जी जो ज़मीन खरीदा है, उसका वहाँ पे घर बनने वाला ज़मीन नहीं है। सावित्री दिखा रही है कि पिलर गड़ता है तो एक मिट्टी का पहाड़ गिर जाता, थोड़ी सी मिट्टी का जो ढेला होता है, मिट्टी का जो थोक होता है, थोड़ा सा गिर जाता है तो वहाँ पे धंस जाता है। अब सोचिए, अभी तो पिलर गड़ा रहा है तो थोड़ी सी मिट्टी गिरने से धंस रही है। अगर और सावित्री बोली है कि डेढ़ लाख, दो लाख हमारा नुकसान हो चुका है और प्लस जो इंजीनियर है, अब वहाँ का गणेश जी वहाँ का वातावरण में पले बढ़े हैं तो वहाँ का इनको पता होना चाहिए अच्छे से अच्छे। ये नहीं कि एक दिन में सारा काम कर कर दो, ज़मीन लेना, घर बनाना एक दिन का काम नहीं होता है, इसमें सालों साल ख़त्म हो जाता है। तो इसलिए अच्छे से जांच पड़ताल करके परख के तब कोई कदम उठाना चाहिए। तो यहाँ पे सावित्री बोल रही है कि जो इंजीनियर था वो भी हमें धोखा दिया, हमने तीन फुट चार फुट का बीच का गलियारा छोड़ रहा था, यहाँ पे ढाई फुट डेढ़ फुट बच रहा है। जहाँ पे तीन फुट हमने तीन तीन फुट चार फुट के बीच का हमने गलियारा छोड़ा था। बोल रही थी सावित्री कि हमारी जो विकलांग ननद है, मेंटल है, वो घर में जब कोई भी मेंबर आ जाता है, कोई परिवार आ जाता है तो अधनंगे कपड़े में रहती है, मतलब और जैसे किसी का आवाज़ सुनती है तो दरवाज़ा फटाक से खोल देती है। तो शर्म की चीज़ होती है, मतलब ऐसे खुलेआम किसी के सामने आ जाओ, घर वाले तो अच्छे तरीके से परिचय होते हैं, परिचित होते हैं, तो उनको इतना नहीं लगता, मगर शर्म तो लग ही जाता है ना। और घर के असली मेन औरतों को ज़्यादा लगेगा कि घर का जो औरत होती है वो समेट के रखना, घर की परिवार को समेट के रखना उसी का रिस्पॉन्स होता है। सावित्री बोलती है कि अधनंगे कपड़े में हमेशा रहती है, मतलब कभी कपड़ा पहनती है कभी नहीं पहनती है, मतलब आ, कुछ कह नहीं सकते, इस तरीके से रहती है बिना कपड़े का। अब कोई आ जाता है तो फटाक से दरवाज़ा खोल देती है। अब इस तरीके से उनकी जो मेंटल ननद है, दिमागी रूप से जो पीड़ित है, वो इस तरीके से हरकतें करती है। तो इसके लिए सावित्री जो है बोली थी कि हम इस तरीके से घर बनाएंगे जहाँ पे अगर कोई मेहमान आ भी जाते हैं तो वो अपने घर में रहेगी, अपने गलियारा में रहेगी, मतलब बाहर कम निकलेगी। तो इसलिए सावित्री बोल रही थी कि एक सेपरेट अपनी विकलांग ननद के लिए मैं बना रही हूँ, जो कि मास्टर बेडरूम रहेगा, इसी में टॉयलेट बाथरूम और गलियारा टाइप हमने छोड़ा है। और यहाँ पे फिर इंजीनियर से ये सारी बातें हो रही थी। यहाँ पे इंजीनियर जो है तीन फुट छोड़ने के बजाय डेढ़ फुट छोड़ा। अब डेढ़ फुट में कैसे इंसान आएगा जाएगा, आप खुद बताइए। यहाँ पे सही से झाड़ू भी नहीं लग सकता डेढ़ फुट में। तो सावित्री बोल रही है कि इस तरीके से हमारे साथ धोखा हुआ है। तो ये धोखा जो है असली में गणेश जी बकलोली कर रहे हैं। गणेश जी को अच्छे से जांच पड़ताल करके अच्छे से अच्छे चार लोगों से, चार लोगों से नहीं तो दस लोगों से पूछताछ करते, अच्छे से जान पहचान करते, जो आसपास में घर बना हुआ उससे जान पहचान करते, पूछते कि सबसे बेस्ट इंजीनियर चाहे यहाँ आसपास में घर बन सकता है कि नहीं बन सकता। ये सारी चीज़ें गणेश जी का ज़िम्मेदारी था, सावित्री का ज़िम्मेदारी था कि सावित्री के पास पैसे थे तो सावित्री का ज़िम्मेदारी था कि किसी तरीके से हम अपना घर खरीदें। अब इनका ज़िम्मेदारी था, गणेश जी का ज़िम्मेदारी था कि अच्छे से जांच पड़ताल करके कि इस ज़मीन पे घर बन सकती है कि नहीं बन सकती है। ये सारे गणेश जी का ज़िम्मेदारी था, जो कि बकलोल के तरह काम किए हैं गणेश जी। तभी तो हम बोलते हैं कि एकदम निठल्ला टाइप मतलब काम करते हैं। तो इसमें सावित्री बोल रही है कि एक इंजीनियर की तरफ से गलती हो गया और गणेश जी का तो पूरा पूरा गलती है ही है, क्योंकि वो बकलोली तो कर, कर ही चुके हैं। अब यहाँ पे सावित्री बोल रही है कि हम सच में बर्बाद हो चुके हैं, इतना इतना अब फिर से पिलर को उखाड़ा जाएगा, फिर से नाप तोल के अच्छा से फिर से बनाया जाएगा। आप सोचिए पूरे जितने भी पिलर होते हैं सब पिलर गड़ा गया, इसमें एक भी मिट्टी का ढेला गिर जाता है, एक भी मिट्टी का थोड़ा छोटा सा भी पहाड़ गिर जाता है तो उसमें पिलर जो है नभ जाता है। अब जब घर बनेगा तो क्या आप खुद सोचिए कि घर टिक पाएगा? अगर भूकंप आता है, आजकल भूकंप आने लगा है, तो क्या थोड़ा सा भी भूकंप आएगा तो क्या ये घर टिक पाएगा? एक मिट्टी का पहाड़, थोड़ी सी मिट्टी गिरने से अगर पिलर हिल जाता है तो क्या वो घर संभाल पाएगा? आप खुद बोलिए। सावित्री बहुत परेशान हो चुकी है और सावित्री के वीडियो देख के मुझे भी रोना आ रहा है। सावित्री बोल रही है सच में मैं बर्बाद हो चुकी हूँ, कितना एक एक पैसे करके हमने जोड़ा है, संजोगा है कि हमारा सपनों का घर होगा, मगर हम क्या करें, बर्बाद हो चुके हैं। और असली में ये सब के पीछे गणेश जी अपना दिमाग नहीं लगाए। अगर गणेश जी सोच समझ के कदम उठाते, पचास लोगों से पूछते, क्योंकि घर बनाना बच्चे का खेल नहीं है। एक बार घर बन जाता तो कम से कम पचास साठ सत्तर साल घर टिकता है, तब जाके इसको मेंटेनेंस दिया जाता है, फिर से मरम्मत कराया जाता है। कम से कम सौ साल तक निफिक्री हो जाता है इंसान, सौ साल के बाद ही फिर घर को मरम्मत किया जाता है। तो घर बनाना बच्चे का खेल नहीं है। कम से कम एक महीना दो महीना आप अच्छे से लेते गणेश जी, अच्छे से जांच पड़ताल करते, अच्छे से इंजीनियर, अच्छे से मिस्त्री उस्त्री को लगाते कि क्या यहाँ पे घर बन सकता है कि नहीं बन सकता है। तो असली में जिम्मेदार जो हैं गणेश जी हैं, क्योंकि वहाँ का पले बढ़े गणेश जी हैं तो वहाँ का एरिया का, वहाँ का माहौल का पता गणेश जी के पास होना चाहिए। सो दोस्तों, आज के लिए इतना ही, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching. जाते जाते ये मैं बोलना चाहती हूँ, सावधान रहें, सुरक्षित रहें, सतर्क रहें। अगर आप सावधान, सुरक्षित और सतर्क रहेंगे तो हमारे देश में क्राइम होने से काफ़ी हद तक बचाव हो सकती है। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।